हेलो बच्चों, झारखंड बोर्ड क्लास ग्यारह में कल 18 जून Chemistry टर्म टू का एग्जाम है, जिसमें ऑक्सीकरण अवस्था यानी ऑक्सीडेशन नंबर निकालना एक इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो चलिए अभी हम लोग झारखंड बोर्ड क्लास ग्यारह Chemistry में कल 18 जून टर्म टू एग्जाम के लिए अभी ऑक्सीकरण अवस्था यानी ऑक्सीडेशन नंबर को निकालना सीखते हैं, बहुत मजबूती से और बहुत बारीकी से। देखिए अलग अलग उदाहरण को लेकर। पहला एग्जाम्पल है के एम एन ओ फोर। देखिए कैसे निकालिएगा। किसी अणु या यौगिक में जिस तत्व का ऑक्सीडेशन स्टेट यानी ऑक्सीडेशन अवस्था, ऑक्सीडेशन नंबर निकालने बोलेगा, उसको एक्स मान लेना है और बाकी बचे हुए तत्वों का संयोजकता को लिखकर जोड़ के रूप में लिखकर इक्वल टू जीरो करना है। अपने एक्स का मान आ जाएगा जो उस तत्व का ऑक्सीडेशन अवस्था यानी ऑक्सीडेशन नंबर कहलाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक नंबर के एम एन ओ फोर में एम एन यानी मैंगनीज का निकालना है। माना मैंगनीज यानी एम एन का oxidation number equal to X, बाकी पोटेशियम और ऑक्सीजन का संयोजकता को लिखना है जोड़ के रूप में, यानी plus one plus X manganese का निकालना है, प्लस ऑक्सीजन का minus two into four equal to zero हो जाएगा, यानी plus one plus X minus eight equal to zero, मतलब X minus seven equal to zero, यानी एक्स बराबर प्लस सेवन आंसर हो जाएगा। के एम एन ओ फोर में एम एन यानी मैंगनीज का ऑक्सीडेशन नंबर ऑक्सीकरण अवस्था प्लस सेवन होगा। आगे देखिए सवाल नंबर दो, H two S two O seven में सल्फर यानी एस का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, तो एक्स मान लेंगे, फिर बचे हुए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का संयोजकता को जोड़ के रूप में लिखेंगे, यानी प्लस वन इंटू टू क्योंकि हाइड्रोजन दो ठो है, प्लस टू एक्स क्योंकि सल्फर दो ठो है, plus minus two into seven क्योंकि ऑक्सीजन सात गो है, इक्वल टू जीरो, यानी plus two plus two X minus चौदह बराबर जीरो, यानी टू एक्स माइनस बारह बराबर जीरो, मतलब टू एक्स बराबर बारह, यानी एक्स बराबर प्लस सिक्स आंसर हो जाएगा। आगे देखिए सवाल नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर थ्री को समझिए। एच टू ओ टू में ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, तो एक्स मान लेंगे, फिर हाइड्रोजन का लिखेंगे संयोजकता जोड़ के रूप में, यानी प्लस वन इंटू टू क्योंकि हाइड्रोजन दो ठो है, प्लस टू एक्स क्योंकि ऑक्सीजन दो ठो है, इक्वल टू जीरो, मतलब plus two plus two X equal to zero, यानी टू एक्स बराबर माइनस टू, यानी एक्स बराबर माइनस वन हो जाएगा आंसर। ठीक है, H two O two में ऑक्सीजन यानी ओ का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है तो एक्स मान लेंगे और हाइड्रोजन का संयोजकता को लिखेंगे, यानी plus one into two plus two x equal to zero, यानी plus two plus two x equal to zero, यानी टू एक्स बराबर माइनस टू, यानी एक्स बराबर माइनस वन ऑक्सीजन का ऑक्सीकरण अवस्था हो जाएगा। आगे देखिए चार नंबर सवाल, M N O four minus में एम एन यानी मैंगनीज का निकालना है, तो मान लेंगे एक्स, ठीक है, तो हो जाएगा एक्स प्लस ऑक्सीजन चार को है, यानी माइनस टू इंटू फोर और आयन में एक माइनस है तो इक्वल टू माइनस वन हो जाएगा। देख लीजिए पावर में माइनस एक आयन है तो इक्वल टू में लिखेंगे माइनस एक। अब आगे होगा x minus eight equal to minus one, यानी x equal to minus one plus eight, मतलब x बराबर प्लस सेवन। यानी क्वेश्चन नंबर चार में जो दिया गया है M N O four minus में मैंगनीज का ऑक्सीकरण अवस्था ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा प्लस सेवन। आगे देखिए सवाल नंबर पाँच, सवाल नंबर पाँच को समझिए। K two C R O four, K two C R O four में सी आर क्रोमियम का ऑक्सीडेशन नंबर ऑक्सीकरण अवस्था को निकालना है, तो एक्स मान लेंगे, बाकी बचा हुआ तत्व पोटेशियम और ऑक्सीजन का संयोजकता को लिखेंगे, यानी प्लस वन इंटू टू क्योंकि पोटेशियम दो ठो है, plus x plus minus two into four क्योंकि ऑक्सीजन चार ठो है, इक्वल टू जीरो, यानी आगे हो जाएगा plus two plus x minus eight equal to zero, यानी x minus six equal to zero, मतलब एक्स बराबर प्लस सिक्स आंसर हो जाएगा। पाँच नंबर सवाल, K two C R O four में क्रोमियम सी आर का ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा प्लस सिक्स। आगे देखिए सवाल नंबर छः, P F six minus, P F six minus में पी का निकालना है ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है, पी मतलब हो जाएगा फास्फोरस, फास्फोरस का निकालना है ऑक्सीकरण अवस्था कितना होगा, तो मान लेंगे एक्स, ठीक है, हो जाएगा एक्स प्लस माइनस वन जो फ्लोरीन का संयोजकता होता है, और छः गो है तो minus one into six equal to ion minus one है तो माइनस वन हो जाएगा इक्वल टू में। आगे लिखेंगे x minus six equal to minus one, यानी एक्स बराबर माइनस वन प्लस सिक्स, मतलब एक्स बराबर प्लस फाइव, यानी फास्फोरस पी का ऑक्सीकरण अवस्था हो जाएगा प्लस फाइव आंसर।
आगे देखिए सवाल number seven, N A I O three में आई मतलब आयोडीन का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना है, तो मान लेंगे आयोडीन का oxidation number equal to X, बाकी सोडियम और ऑक्सीजन का ऑक्सीकरण अवस्था को लिखेंगे। देखिए plus one plus X plus minus two into three, क्योंकि ऑक्सीजन तीन ठो है, इक्वल टू जीरो। आगे लिखेंगे plus one plus X minus six equal to zero, यानी X minus five equal to zero, मतलब एक्स बराबर प्लस फाइव, यानी N A I O three में आई मतलब आयोडीन का ऑक्सीडेशन अवस्था हो जाएगा प्लस फाइव आंसर। आगे देखिए सवाल number eight, N A two S O four में एस मतलब सल्फर का ऑक्सीकरण अवस्था को निकालना है, तो मान लेंगे एक्स और बाकी बचे हुए सोडियम और ऑक्सीजन का संयोजकता को लिखेंगे, यानी प्लस वन इंटू टू क्योंकि सोडियम दो ठो है, plus X plus minus two into four क्योंकि ऑक्सीजन चार ठो है, इक्वल टू जीरो। आगे लिखेंगे plus two plus X minus eight equal to zero, यानी X minus six equal to zero, मतलब एक्स बराबर प्लस सिक्स आंसर हो जाएगा। N A two S O four में सल्फर एस का ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा प्लस सिक्स। आगे देखिए नाइन नंबर सवाल, C R two O seven two minus में सी आर मतलब क्रोमियम का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, तो मान लेंगे एक्स, तो हो जाएगा टू एक्स क्योंकि क्रोमियम दो गो है, तो two X plus minus two into seven क्योंकि ऑक्सीजन सात गो है, इक्वल टू माइनस टू क्योंकि आयन के रूप में दो गो माइनस है, तो इक्वल टू माइनस टू लिखेंगे, यानी आगे लिखेंगे two X minus fourteen equal to minus two, यानी आगे होगा two X equal to minus two plus fourteen, बचेगा बारह, तो एक्स बराबर आएगा प्लस सिक्स, यानी C R two O seven two minus में क्रोमियम सी आर का ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा प्लस सिक्स। आगे देखिए सवाल नंबर दस, अंतिम सवाल क्वेश्चन नंबर दस को समझिए। C L O four minus में क्लोरीन सी एल का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, तो मान लेंगे एक्स, आगे हो जाएगा X plus minus two into four क्योंकि ऑक्सीजन चार ठो है, इक्वल टू माइनस वन क्योंकि आयन के रूप में माइनस वन है, तो इक्वल टू माइनस वन लिख देंगे। आगे होगा X minus eight equal to minus one, यानी एक्स बराबर प्लस सेवन आंसर आ जाएगा, मतलब C L O four minus में सी एल क्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा प्लस सेवन, ठीक है, प्लस सेवन आंसर हो जाएगा क्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीकरण अवस्था।
आगे देखिए, याद रखने योग्य कुछ बातें हैं जो आपको याद रखना पड़ेगा। जैसे पोटेशियम के का संयोजकता प्लस वन होता है, क्लोरीन का माइनस वन होता है, सोडियम एन ए का प्लस वन होता है, ठीक है, बी आर, ठीक है, माइनस वन होता है, फ्लोरीन माइनस वन होता है, साइनाइड का माइनस वन होता है, ऑक्सीजन का माइनस टू होता है, हाइड्रोजन का प्लस वन होता है, एच टू ओ जल का जीरो होता है, एच टू ओ जल का जीरो होता है और एन एच थ्री अमोनिया का जीरो होता है। यह सब बातें याद रखिएगा।